नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Adivera point में। तो दोस्तों, अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी है, वहाँ जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर, जो कौशल विकास संचालनालय होता है, उसमें वैकेंसी निकलती है कौशल विकास अधिकारी की, प्रशिक्षण अधिकारी की। तो वो वैकेंसी इस साल सरकार ने जो है कैलेंडर में दी हुई थी, लेकिन बाद में उन्होंने जैसे कैलेंडर अपडेट करा तो वैकेंसी को हटा दिया गया। पहले 2019 में उन्होंने कैलेंडर अपडेट करा था, वहाँ डाला था वैकेंसी को, लेकिन 2020 में अपडेट करा उसको फिर कट कर दिया। फिर से एक बार फिर उन्होंने शिवराज सिंह की सरकार आई तो फिर उन्होंने कैलेंडर में इसको डाल दिया था कि भाई टेंटेटिव डेट इसकी डाल दी थी कि अब हम इसका एग्ज़ाम लेने वाले हैं। लेकिन जैसे ही अब फिर अभी चुनाव उसके जस्ट पहले दो तीन दिन पहले कैलेंडर अपडेट हुआ तो उसमें से केवल यही वाली जो वैकेंसी है उसको अलग कर दिया गया। तो आज जानेंगे कि इस वैकेंसी को अलग करने का पीछे का कारण क्या है। बाकी और वैकेंसी जो है उनको अभी डाले हुए हैं, ग्रुप फाइव का तो नोटिफिकेशन आ चुका है और टेक्निक और जो नर्सेस का है उसका नोटिफिकेशन आ चुका है, लेकिन इसको तो आपने टेंटेटिव डेट से ही अलग कर दिया, मतलब अब इसको आपको एग्जाम नहीं लेना है, इस कारण उन्होंने इस चीज़ के लिए वहाँ से अलग कर दिया है। तो क्यों करा है इनके उन्होंने अलग? आप सभी को मालूम होगा कि एमपी जो कौशल विकास आईटीआई प्रशिक्षण केंद्र है, इसमें ये क्या कर रहे हैं, गेस्ट फैकल्टी के लिए बुला रहे हैं। अब गेस्ट फैकल्टी को बुलाएंगे तो आपको पर ये वाली भर्ती करनी नहीं पड़ेगी, आराम से गेस्ट से काम चला लेंगे। अभी आप लोगों को मालूम होगा कि चार तारीख तक इसके जो है फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं, जितने भी कौशल विकास हैं उसमें फिलअप किए जा रहे हैं, इसकी फॉर्म फीस कुछ नहीं लगने वाली। आप लोगों को सभी को मालूम होगा कि जहाँ जिसकी जान पहचान रहती है अधिकांशतः वहीं लोग ये सेटल हो जाएंगे, है ना। तो इस कारण क्या है, जो स्टूडेंट इसके योग्य हैं वो तो आप निकालेंगे नहीं वैकेंसी। भाई इसकी जो लास्ट वैकेंसी है 2016 में आई थी और 2020 ख़त्म होने को आ गया, लगभग चार से पाँच साल आपने एक वैकेंसी नहीं निकाल पाया, चार से पाँच साल आपने एक वैकेंसी नहीं निकाली। तो समझ सकते हैं स्टूडेंट जो किए रहे हैं। और ये जो वैकेंसी 2016 में हुई थी, नाइन जो है ट्रेड्स पे हुई थी। अब हम आपको बताते हैं कौन कौन सी ट्रेड पे हुई थी 2016 में जो हुई थी वैकेंसी, वो कितने ट्रेड पर कितनी वैकेंसी निकलती थी। अब देखिए दोस्तों, ये जो है वैकेंसी जो है 2016 में वैकेंसी निकली हुई थी। 2016 की बात करें तो देखिए 424 पोस्टों पर वैकेंसी निकली हुई थी। और इसमें कौन-कौन से थे, एक तो पहला नंबर पे देखिए कोपा की निकली हुई थी, दूसरे नंबर पर विद्युत का, diesel mechanic, fitter, motor mechanic, machinist, turner, welder और गणित ड्राइंग की, इनकी सारी ये पोस्ट है, इन पर वैकेंसी निकली हुई थी। कुल मिलाकर 424 पदों पर ये 2016 में वैकेंसी हुई थी। तो देख सकते हैं ये नौ कैं मतलब जो नौ ये हैं ट्रेड हैं, इनमें कितने सारे स्टूडेंट जो हैं ये करके रखे होंगे 2016 के बाद 2017 में जिन्होंने करा होगा कि वेट कर रहे होंगे इस भर्ती का अब निकलेगी अब निकलेगी, दर बदर साल हर साल बस कैलेंडर अपडेट होते रहते हैं, उसमें से हटाए। और इस बार कैलेंडर में डाले रहते थे, लेकिन इस बार इन्होंने कैलेंडर से भी इसको हटा दिया और आराम से ये गेस्ट वैकेंसी की भर्ती कर रहे हैं। तो इस कारण उन्होंने इस वैकेंसी को नहीं निकाला हुआ है।
भाई जितने भी स्टूडेंट हैं वो सरकार से मांग करें कि भाई जब आपको वैकेंसी नहीं निकालनी थी, आपको वैकेंसी नहीं देनी थी, तो फिर आपने कैलेंडर में अपडेट क्यों करा उसके लिए? या फिर आपके लिए गेस्ट से पद भरने ही थे तो फिर आपको ये वैकेंसी कैलेंडर में डालनी नहीं थी। भाई साहब स्टूडेंट तो देखते नहीं, या फिर अपना कुछ इसमें आप कराइए मत इसमें प्रशिक्षण, क्योंकि ये जो स्टूडेंट है इसमें इतने सारे ट्रेड के, ये सारे स्टूडेंट हैं ट्रेड के, केवल इसी वैकेंसी के बैठे रहते कि भाई एक वैकेंसी अपनी एमपी में स्टेट में निकलेगी, क्योंकि बाकी अदर में कंपटीशन काफ़ी बढ़ जाता है, यहाँ अपने स्टेट में थोड़ी ठीक ठाक रहता है, तो इस कारण स्टूडेंट बैठे रहते हैं। लेकिन आपने 2016 के बाद वैकेंसी का कहीं अता पता ही नहीं कब वैकेंसी आना है, आना भी है कि नहीं आना है, है ना। तो स्टूडेंट करे भी क्या, क्या फिर क्या वो उसी के लिए बैठा रहा या फिर अदर वैकेंसी की तैयारी करे फिर। तो यही था आज के लिए बताना कि देखिए क्या जो है पुलिस भर्ती का भी यही हाल है कि भाई पुलिस भर्ती का भी कितना आंदोलन चला, लेकिन आ, सार्थक कुछ नहीं हो पाया उसमें। वैकेंसी इन्होंने इसकी भी नहीं डाली, ना टेंटेटिव डाली, ना कुछ डाली भाई। और चूँकि मालूम है वैकेंसी इसमें खाते हैं खाली है, और चूँकि वैकेंसी ऐसा नहीं है कि इसमें खाली ना और इसमें खाली नहीं होती तो फिर आप गेस्ट टीचर के लिए क्यों बुला रहे हैं? जब वैकेंसी खाली है तो उसको आप फिलअप करिए ना इससे, इसके माध्यम से। लेकिन एक गेस्ट टीचर की वैकेंसी खाली होते हुए भी जो है परमानेंट भर्ती इस पर करना नहीं चाहते हैं। हालांकि ये ज़रूर है कि इसमें तीन साल के लिए संविदा पर, लेकिन आगे ये चलती रहती है, ठीक है। तो यही था बताना मकसद मेरा आज इसके लिए आप सभी के लिए कि देखिए इतने सारे जो ट्रेड हैं, अभी नहीं स्टूडेंट जो करके बैठे होंगे वो यही वही समझ रहे होंगे उनका जो दर्द है, है ना, कि इतनी वैकेंसी पर जो है निकाली थी, कम से कम इसकी हम कहते हैं कम वैकेंसी भी निकाली, लेकिन वैकेंसी निकाली आप। अब आप देख सकते हैं, हम देखिए दिखा रहे हैं आपके लिए एक चीज़ और। आप देखिए दोस्तों ये जो वैकेंसी है गवर्नमेंट के द्वारा जो है निकाली जा रही है गेस्ट फैकल्टी के लिए, गेस्ट फैकल्टी के लिए यहाँ गेस्ट है, हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आए हुए M P skills dot gov dot in पर। तो यहाँ आपके लिए जानकारी देखने को मिलेगी। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे गेस्ट वाले सेक्शन पर, तो यहाँ हम नीचे आएंगे तो यहाँ दिखाई देगी ये वैकेंसी जो है यहाँ पर निकली हुई है। यहाँ आएंगे हम, यहाँ क्लिक करा, नीचे देखेंगे आप यहाँ पर गेस्ट फैकल्टी। तो जैसे ही गेस्ट फैकल्टी पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए पूरा जो है फॉर्म इसके फिलअप किए जा रहे हैं, apply online form, vacancy position. अब वैकेंसी पोजीशन पर क्लिक करेंगे जैसे ही आप, तो देखिए यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा ऑल जोन। यहाँ पर भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, रीवा, सागर, उज्जैन, बालाघाट, ये सारे जोन में वैकेंसी खाली डली हुई है। लेकिन ये सारे ट्रेडों में, ये देखिए इतने सारे ट्रेड हैं, वो तो नो ट्रेड में निकली थी, लेकिन इतने सारे ट्रेडों में यहाँ पर प्रशिक्षण दिया जाता है। देखो इतने सारे ट्रेड जो हैं इन पर प्रशिक्षण दिया जाता है। लेकिन वैकेंसी देखिए, ये देखिए यहाँ पर वैकेंसी, ये जो है ना गेस्ट फैकल्टी के थ्रू यहाँ से वैकेंसी फिलअप कर रहे हैं। एसटी कैटेगरी के लिए है, ये ओबीसी के लिए है, अनरिजर्व्ड के लिए, ये सारी वैकेंसी खाली हुई। ये वाले कॉलम में टोटल ये देखिए पूरी वैकेंसी ये अलग अलग जोन में है। ये इतनी सारी वैकेंसी खाली डली हुई है। लंबा देखिए कितनी सारी वैकेंसी, यहाँ एक एक दो दो, एक एक दो दो, मतलब हज़ार से ऊपर वैकेंसी दी निकालना चाहें तो उसके ऊपर वैकेंसी निकलेगी। देखिए इतने सारे डिस्ट्रिक्ट में जो है हर डिस्ट्रिक्ट में कहीं ना कहीं देखिए एक एक दो वैकेंसी खाली, एक दो वैकेंसी, दो वैकेंसी, यहाँ कहीं ना कहीं हर सीट के अलग अलग के लिए कहीं ना कहीं रिक्वायरमेंट मांगी गई, कहीं वो फीमेल की रिजर्व है, कहीं ओपन के लिए, है ना। तो ये सारी जो है अलग अलग के लिए मांगी गई। देखिए इसमें फिटर ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन है, ड्राइंग मैथमेटिक्स है, प्लम्बर प्लम्बर, ये सारी इनके लिए मांगी गई है। लेकिन ये जो है वैकेंसी को फिल करना ही नहीं चाहते हैं। यहाँ देखिए कहीं कहीं तो दो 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 तीन तीन भी वैकेंसी, देखिए दो एक वैकेंसी यहाँ पर निकली हुई। तो इतने सारे देखिए कितनी सारी जगह पर देखिए टोटल मिला के वैकेंसी जो है खाली डली हुई है। ये देखिए यहाँ पर टोटल 840 जगह पर यहाँ पर जो है वैकेंसी डली हुई है खाली, लेकिन और हर जगह लगभग दो दो, तो यहाँ मान के चल सकते हैं आप डेढ़ से दो हज़ार के बीच करीब और ज़्यादा ही है वैकेंसी खाली है। और सरकार क्या कर रही है इस पर केवल गेस्ट जो है फैकल्टी के माध्यम से इस वैकेंसी को भरना चाह रही है, ताकि इस पर हमें कोई भर्ती करनी ना पड़े, इसलिए इन्होंने कैलेंडर जो है यहाँ से हटा दिया है। तो इतनी ही थी वीडियो, अच्छी लगी है तो दोस्तों को शेयर करें ताकि उनको भी मालूम पड़े कि काला सच क्या है इस वैकेंसी के पीछे का, है ना। और साथ में टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, जैसे कोई अपडेट आएगा आपके लिए तो ज़रूर मिल जाएगा। तो इतना ही बताना था। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें यदि अच्छी लगी हो, साथ में दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें ताकि उनको भी मालूम पड़े कि हमारे गवर्नमेंट में क्या चल रहा है, है ना। तो इतना ही बताना था। और किसी एक गवर्नमेंट को नहीं, चाहे कोई भी सरकार हो, चाहे वो बीजेपी की हो और चाहे वो कांग्रेस की हो, दोनों एक ही हैं। क्योंकि जब ये सत्ता में रहते हैं तो ये वाले अपने लिए वो बन जाते हैं, भाईचारा दिखाने लगते हैं, और जब ये वाले सत्ता में रहते हैं तो भाई साहब ये अपने लिए बताने लगते हैं। आपने दोनों को ही देखा होगा कि जब तक पुलिस वैकेंसी अन वैकेंसी नहीं आई थी तो शिवराज सिंह सरकार उसका विरोध कर रहे थे, है ना। तो अब जैसे ही शिवराज सिंह सरकार आई तो कमलनाथ उसका समर्थन करने लग रहे हैं। लेकिन जब कमलनाथ थे डेढ़ साल रहे तो उन्होंने भी कोई वैकेंसी नहीं निकाली, और शिवराज सिंह आए तो इन्होंने भी कोई वैकेंसी नहीं निकाली। मतलब दोनों एक ही सिक्के के दोनों पहलू हैं, है ना। इनको केवल अपनी राजनीति से मतलब है, कोई भी सरकार रहे, चाहे बीजेपी की हो या कांग्रेस की हो, इनके बीच केवल स्टूडेंट पिसेगा। तो दीजिए आज के लिए इतना ही थी वीडियो में, धन्यवाद।